हालो फ्रेंस नमेशकार आज हम बात करेंगे कि कैसे करें आप अपने अपचेतन को प्रोग्राम अपने सबकॉंशिस माइट को प्रोग्राम जिससे कि आपकी जीवन से मुश्कले परेशानिया हट सके जा सके और पॉजिटिविटी गुड्नेस हैपिनेस खुशी बिलकुल प्यार प्रेम सोहार्द आपके जीवन में एंटर कर सके किस तरीके से अपने सबकॉंशिस की आप प्रोग्रामिंग करेंगे देखिये पहले इस बात को समझे subconscious क्या है हमारा मन जो भी चीजे हम हमारे subconscious में है न हमारे अंदर मन में है वो आटो मोड पर चलती है सारी चीजे उस बारे में आप कभी सूस्टे ही नहीं है वो चीजे automatic होती रहती है और जो चीजे आपके पास नहीं है वो आप consciously 2400 घंटे उठते बैठते आपके माइंड में वही चीज़े खुमती है जो चीज़े आपके पास नहीं है उसे आप conscious mind के थूँ 2400 घंटे सो सोचकर सो सोचकर सो सोचकर दूरिया बना लेते हो उस चीज़ से और जादा और जो चीज़े हमारे subconscious mind में होती है वो चीज़े हमें automatically मिली वही होती है हम चीज़े के बारे में सोचते भी नहीं है तो क्यों ना जो हम conscious level पर सोचते है वो चीज़े अगर हम अपने subconscious mind में पहुँचा दे तो वो चीज़े भी हमें मिल जाएगी है ना मज़ेदार बात तो चली अब इसे सीखते हैं कैसे जो desire है जो आपके wishes है कैसे आप उसे अपने subconscious mind में पहुचाते हैं ताकि वो आपके जीवन की सच्चाई बन सके आपके जीवन की reality बन सके दिए आप उसे जी सके प्यार प्रेम से आप उसे जी सके अपने जीवन का आन उठा सके कैसे चलिए स्टार्ट करते हैं जब आप सो कर उठते हैं उसके एक घंडे तक आपका subconscious mind फुल एक्टिव रहता है उस दोरान आप जो भी अपने बारे में positivity चाहते हैं आपके जीवन में जो भी positive चीज़ा पर track करना चाहते हैं वो चीज़े अगर आप उस दोरान जिस समय आप उठते हैं उठने के एक घंडे तक आपका subconscious active रहता है तो जो भी आप चाहते हैं अपने जीवन में उस चीज़ को वो positive affirmation डाली अपने subconscious mind में उस समय आप एक घंडे तक जो भी positive affirmation strong affirmation अपने mind को देते हैं वो चीज़ आपका subconscious mind receive करना शुरू कर देता है जब ये इस process को तकरीबन 21 दिल लगते हैं कोई भी wish को subconscious जाने में 21 दिल लगते हैं और वो चीज़े फिर आपके जीवन की reality बन जाती हैं आपके जीवन की सच्चाई बन जाती हैं कैसे मान लेजिए आपको success चाहिए life में तो आप 2400 घंटे ये चीज़ अपने दिमाग में डालेंगे कि मैं successful हूँ मैं successful हूँ मैं भागेबान हूँ मैं successful हूँ जब आप सुबह इतने strong affirmation अपने subconscious को देते हैं तो आपका conscious mind जो होता न वो परिशान होना जो हो जाता है उसको लग गई है फिर वो क्या करता है क्योंकि अंतर मन हमारा बहुत ज़्यादा powerful है जब आपका conscious चीज़ों को पकड़ना शुरू करता न तो आपके conscious mind की ज़रा पैंट बज जाती है फिर वो परिशान होता है फिर वो आपको आपका conscious mind आपको आपकी सफल ताके कि कि आप सफल कैसे ह आपको जादू की चड़ी तो है नहीं कि कोई घुमाया कोई परी आई और उपर से आप भगवान ने धन की वर्षा कर दिया सथ कुछ होगा नहीं एक्शन भी आपको लेने पड़ेंगे तो जब आपके subconscious में ये affirmation बार बार जाती है बार बार जाती है कि मैं successful हूँ मैं successful मैं धन्वान हूँ मेरे पास बहुत पैसा है तो आपका conscious mind परेशान होना शुरू हो जाता है वो सोचता हो फो यार ये तो अब मुझे अपने हिसाब से चलाएगा तो conscious mind आपको उन चीजों की तरफ ले कर जाता है जहां से आप सही action लेंगे वो आपको फिर ऐसे ऐसे रस्त से दिखाएगा आपका conscious mind जिससे आप अपनी wishes को अपने सपनों को पूरा कर सकेंगे affirmation तो अपने subconscious mind में आपने डाली वो मन में बैठती जाती है और फिर आप दिन में जब आप दिन के समय होते हैं तब आपके mind में फिर ये चीज़े आती है कि कैसे सफल तो मैं हूँ बट action भी तो लेना पड़ेगा अप फिर आपका conscious mind जो की 2400 गंटे भी हाल पड़ा था वो ये हाल पड़ा था 2400 गंटे आपको tense drug ता था कि मेरे पास ये नहीं है मेरे पास वो नहीं है अब वो और दिशा से हटकर आ गया है सही direction में अब वो आपको सिखा रहा है आप ये करेंगे तो आप सही action लेंगे आप कोई भी business करेंगे तो आपके पास पैसा आएगा अब वो आपको business के idea सिखा रहा है पहले क्या कर रहा था पहले कर रहा था, मेरे पास तो ये नहीं है, मेरे पास तो वो नहीं है, मेरे पास तो कुछ भी नहीं है, मैं तो कुछ करी नहीं सकता, है ना, बट जब आपने positive affirmation अपने subconscious mind में डालना शुरू किया, शुरू किया, शुरू किया, फिर आपका conscious mind परेशान होता है, और सोचता ह कि अब मेरी चलने वाली नहीं है, बंदा अब यास रिक हो चुका है, जितनी मैंने मनमानी करनी थी कर ली, अब मेरी नहीं चलने वाली है, फिर वो भी आपको सही दिशा में लेकर जाने लगता है, दिन में आपको सही conscious लेवर पर आप बिल्कुल अलर्ट हो जाते हैं, फिर conscious आपको नहीं चलाता है, आप अपने conscious को चलाते हैं, इस तरीके से जब आप रेगुलरी की जिन तक अपने शब conscious की प्रग्रामिंग करते हैं, तो कुछ ही दिनों भी वो चीज़ें आपके लाइफ में अट्रैक्टोना शुरू हो जाती हैं, तो डेली कीजिए, सुबह उठने के एक गंडे बाग तक जब आपका माइड अक्टिव मोड पर रहता है conscious, तब आप positive affirmation दीजिए, जो भी आप च गंडे उस चीज़ को अपने दिमाग में जो भी आप चाहते हैं, तो रात को सोने से जस्ट दस मिनट पहले फूल अक्टिव रहता है आपका subconscious, उस टेम भी आप positive affirmation दीजिए, जो भी आपकी desire है, इस तरीके से आप अपने subconscious को सही काम पर लगा सकते हैं, subconscious तो सही कामी करता है, जो चीज़े हमारी life में अच्छा हो रही होती ना, वो तो हमें पता ही नहीं तो हमारा subconscious कर रही जा रहा है, उन चीज़ों के तो हम गिंती भी नहीं करते हैं, जो हमारे पास हैं, बस हम मुनी चीज़ों के बारे में सोचते हैं, जो हमारे पास नहीं है तो नहीं है तो अपने conscious को सही दिशा में लगाए conscious को अपने hand over कीजिए उसके hand over आप नहीं होंगे है न तो इस तरीके से अपने subconscious की programming करें और अपने life को better बनाए सब कुछ आपके हाथ में हैं जो अपनी help करते हैं बग्मान उनी की रक्षा करते हैं करें अपनी मदद और change करें लाइफ को क्यासी लगी information आपको मुझे comment करके जुरू बताए thank for watching, bye bye